इस इमेज में हमें एक डिसइंफेक्टेंट दिख रहा है। अगर इस रीजन में हम ध्यान दें तो हमें एक लेबल दिखता है, उसी को चलिए एनलार्ज करके देखते हैं। यहाँ पर एक्टिव इंग्रेडिएंट के तौर पे पैराक्लोरोमेटाजाइलेनॉल है, PCMX, जो कि कहा गया है 0.3% है, और यहाँ पर W divided by W लिखा हुआ है। इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है, आज के इस वीडियो में हम लोग ये समझेंगे। देखिए यहाँ पर W stands for weight। ये जो एक्टिव इंग्रेडिएंट PCMX है, इस solution में वेट के हिसाब से देखा जाए या फिर मास के हिसाब से देखा जाए तो ये 0.3% है। अब वेट के हिसाब से परसेंटेज जो होगा, मास के हिसाब से भी वही परसेंटेज होगा। चलिए ये 0.3% बाय मास या फिर वेट बाय वेट, इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है, इसके लिए हम एक एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं एक solution. चलिए पहले तो यहाँ पर एक लिक्विड कंसीडर करते हैं हम लोग, पानी ही मान लेते हैं। इस पानी में लेट से इस पानी का जो मास है, ये पानी का मास है m1। यहाँ पर पानी की जगह किसी भी तरह का लिक्विड या किसी भी तरह का सॉल्वेंट हो सकता है। सॉल्वेंट मतलब जो घोलता है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा किसी भी तरह का जो घुल जाता है ऐसा नमक हम यहाँ पर डाल देते हैं, और उसका जिसे कि हम सल्यूट कहेंगे, जो घुल जाता है किसी सॉल्वेंट में उसे सल्यूट कहा जाता है। और इसका जो मास है, लेट से इसका मास है m2, और इसे घोलने से क्या हुआ, ये जो है ये यहाँ पर इसका जो पार्टिकल्स है, सल्यूट का जो पार्टिकल है, यहाँ पर जो सॉल्ट है वो नॉर्मली आयंस में टूट जाता है वो, और यहाँ पर इस तरह से ये इस लिक्विड में डिसॉल्व हो जाता है। अब यहाँ पर दो कंपोनेंट्स हैं। पहला कंपोनेंट जो कि घोल रहा है, जो कि सॉल्वेंट है, जिसका कि मास m1 है, और दूसरा कंपोनेंट m2 है, उसका मास m2 है, दूसरा कंपोनेंट ये सॉल्ट है जिसका मास m2 है, जो कि घुल के यहाँ पर solution बना रहा है। तो ये जो solution है, अगर इस solution का आप मास देखें तो इस solution का मास जो है ये मास बन जाएगा ऑब्वियसली m1 तो सॉल्वेंट था, उसके साथ हमने m2 वहाँ पर डाल दिया, तो टोटल मास होना चाहिए m1 plus m2। अब यहाँ पर देखिए, अगर कहा जाए किसी भी एक कंपोनेंट की बात करें, चलिए यहाँ पर जो सल्यूट है उसी की बात करें, जो नमक है जो कि m2 मास में यहाँ पर डाला गया है, उस नमक का परसेंटेज कितना होगा इस solution में, वो जितना भी होगा उसी को उसका mass percentage कहा जाता है। चलिए सबसे पहले हम लिख लेते हैं mass percentage of mass percentage. सबसे पहले पता करते हैं कि ये सल्यूट का mass percentage कितना होगा। Mass percentage of the solute, यहाँ पर ये जो सल्यूट है, जो सॉल्ट है, चलिए मैं सॉल्ट ही लिख लेता हूँ, सॉल्ट, सॉल्ट, इसका mass percentage कितना होना चाहिए? mass percentage मतलब इसका परसेंटेज कितना होना चाहिए, किस बेसिस पे हम परसेंटेज निकालेंगे? मास के बेसिस पे परसेंटेज निकालेंगे। वैसे वॉल्यूम के बेसिस पे भी परसेंटेज निकलता है, वो हम जो वॉल्यूम परसेंटेज है उस वाले टॉपिक में जाकर देखेंगे। तो यहाँ पर अगर परसेंटेज पता करना है सॉल्ट का इस solution में कितना परसेंट वो है, तो सबसे पहले हमें ये पता करना होगा ये सॉल्ट कितना पार्ट में है इस solution में। तो इस solution जिसका कि मास है m1 प्लस m2, उस solution में सॉल्ट का मास अगर m2 हुआ तो फिर सॉल्ट कितने पार्ट्स में होगा इस solution में? ऑब्वियसली जो सॉल्ट का मास है m2 डिवाइडेड बाय जो solution का मास है m1 प्लस m2, इतना पार्ट सॉल्ट होगा इस solution में। हमें पता है पार्ट के साथ अगर हम 100 मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिर हमें परसेंटेज मिल जाता है। यहाँ पर परसेंटेज साइन लगा देते हैं, तो यहाँ पर सॉल्ट इतने परसेंट में होगा इस solution में। चलिए इसे ऐसे लिख लेते हैं। तो यहाँ पर M2 जो था ये था mass of mass of salt, mass of salt divided by mass of solution, mass of solution. Solution को इन शॉर्ट हम ऐसे लिख सकते हैं। So mass of salt divided by mass of solution, ये सॉल्ट का पार्ट बताएगा कितना पार्ट है इस solution में। इसके साथ 100 मल्टीप्लाई करके हम परसेंटेज पता कर सकते हैं। तो इतना परसेंट होगा, इतना परसेंट सॉल्ट होगा इस solution में। वैसे यहाँ पर सॉल्ट और वाटर के जगह पे कंपोनेंट वन कंपोनेंट टू भी रह सकता है। चलिए अब ये तो सॉल्ट का हो गया, इस solution में जो सॉल्ट का mass percentage था वो हमने ऐसे पता कर लिया। उसी तरह से यहाँ पर जो पानी है उसका भी mass percentage होगा, वो भी तो किसी पार्ट में होगा इस solution में, उसका भी तो एक पार्ट होगा solution में। So mass percentage, mass percentage of water इसी तरह के लॉजिक से वो निकलेगा। mass percentage of water, ये कहने का मतलब यही है यहाँ पर इस मुद्दे के साथ कि ऐसा आपको न लगे कि सिर्फ सल्यूट का ही mass percentage होता है, किसी भी कंपोनेंट का mass percentage हम पता कर सकते हैं, मतलब परसेंटेज पता कर सकते हैं। वो कितने परसेंट में होगा? ऑब्वियसली इस केस में हम क्या कहेंगे, फॉर्मूला लिख लेते हैं पहले। यहाँ पर हो जाएगा mass of water which is M one divided by solution का mass M one plus M two. तो इतना पार्ट में वाटर है इस solution में, इसके साथ हम हंड्रेड परसेंट मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर हम लिखेंगे तो हम ऐसे लिखेंगे mass of water divided by mass of solution into hundred, इतना परसेंट। चलिए एक एग्जाम्पल कंसीडर कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम मान लेते हैं यहाँ पर कि, कि यहाँ पर जो पानी है ये हमने 60 ग्राम का लिया है और यहाँ पर ये जो सल्यूट है, जो सॉल्ट हमने डिज़ोल्व किया है, वो सॉल्ट का जो मास है, वो सॉल्ट का मास है लेट अस से 15 ग्राम।
तो फिर इस केस में अगर हम इन दोनों का इन दोनों का mass percentage पता करेंगे तो हम क्या कहेंगे? तो इस केस में परसेंटेज पता करने के लिए परसेंटेज solution के रेस्पेक्ट में होगा। सो परसेंटेज पता करने के लिए यहाँ पर जो solution है उस solution का मास सबसे पहले हमें पता करना होगा। सो 60 ग्राम 60 ग्राम पानी में अगर 15 ग्राम हम सॉल्ट घोल देते हैं तो ऑब्वियसली जो solution होगा इसका मास होगा 60 ग्राम प्लस 15 ग्राम और ये बन जाएगा 75 75 ग्राम का solution बनेगा। सो, इस एग्जाम्पल के हिसाब से अगर हम mass percentage mass percentage मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ ऑफ सॉल्ट पता करें, सॉल्ट का mass percentage, तो ये कितना होना चाहिए? सॉल्ट का मास जो कि 15 ग्राम का है डिवाइडेड बाय solution का मास 75 ग्राम और इसके साथ 100 परसेंट ये मल्टीप्लाई कर देते हैं और यहाँ से ग्राम और ग्राम कैंसिल हो जाएगा। 15 को 5 से गुना करने से 75 और 5 इंटू ट्वेंटी, पंद्रह गुना बीस सौ होता है, तो ये बन जाएगा 20 परसेंट, ये बन गया 20 परसेंट। इसी तरह से अगर पानी का mass percentage हम इस केस में पता करना चाहें तो फिर वैसे कॉमन सेंस लगा के आप ये कह सकते हैं कितना परसेंट होगा। दो कंपोनेंट मिलके ये solution बना है। अब अगर solution का 20 परसेंट एक कंपोनेंट होगा तो दूसरा कंपोनेंट 80 परसेंट होगा, दोनों मिला के 100 परसेंट होना है, पूरा होना है। तो यहाँ पर चलिए कैलकुलेट भी कर लेते हैं। Mass percentage of water, पानी का mass percentage is equal to पानी कितना है 60 ग्राम डिवाइडेड बाय solution कितना है 75 ग्राम और 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पार्ट परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। 15, 15 से अगर हम काटते हैं इसे, सो ग्राम ग्राम पहले कैंसिल कर लूँ, 15 4 से गुना करने से 60, 5 से गुना करने से 75 और 5 into twenty is equal to hundred. So four into twenty, चार गुना बीस is equal to eighty. So so eighty percent यहाँ पर पानी है। सो सॉल्ट का mass percentage 20 या 20 परसेंट बाई मास ये सॉल्ट है इस solution में, और, और पानी का mass percentage है 80 या फिर कहें 80 परसेंट बाई मास यहाँ पर पानी है। सो, ऐसे भी लिखा जा सकता है कि पानी जो है या सॉल्ट जो है, सॉल्ट का concentration, इसे concentration कहा जाता है कि कितना कंसंट्रेटेड है यहाँ पर सॉल्ट के पार्टिकल्स जो है, आयंस हो सकता है, सॉल्ट के सॉल्ट के जो पार्टिकल्स है, आयंस जो है कितना कंसंट्रेटेड है। सो, इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है कि concentration of of salt Salt is equal to कितना concentration है सॉल्ट का, 20%। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 20% और उसके बाद हमें लिखना होगा किस बेसिस पे, क्या वॉल्यूम के बेसिस पे इसे किया जा रहा है या फिर मास के बेसिस पे इसे किया जा रहा है। ऑब्वियसली इसे मास के बेसिस पे किया जा रहा है तो W divided by W या W by W। वैसे देखिए डे टू डे लाइफ में हम मास और वेट को इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं डे टू डे लाइफ में। तो यहाँ पर W stands for, वैसे तो ये स्टैंड करता है वेट के लिए, और, अ, लेकिन, अ, साइंस जो है वेट को उतना वैल्यू नहीं देता है, मास को वैल्यू देता है। और डे टू डे लाइफ में अगर आप नॉर्मल मार्केट जाएँ तो वहाँ पर, अ, मास का कॉन्सेप्ट यूज़ नहीं होता, वेट का कॉन्सेप्ट यूज़ होता है। वैसे टेक्निकली, अ, फिजिक्स के हिसाब से वेट और मास में अंतर है, लेकिन हम उसे इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हैं। So W stands for weight, so ये mass percentage ये बता रहा है। इस तरह से भी इसे लिखा जा सकता है। चलिए ये तो एक सिंपल प्रॉब्लम था। अब एक हम लोग थोड़ा सा इससे थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम पे आते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि एक solution को प्रिपेयर किया गया है कुछ अमाउंट में सल्यूट मिलाकर। कितना अमाउंट में सल्यूट है ये कहा नहीं गया है, और कहा गया ये जो लिक्विड है, जिस लिक्विड में इसे घोला जा रहा है वो लिक्विड 375 एम एल का है। सो मिलीलीटर मतलब वॉल्यूम बताया जा रहा है। सो 375 मिलीलीटर का यहाँ पर लिक्विड है और उस लिक्विड का डेंसिटी बताया गया 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर। देखिए वॉल्यूम के साथ अगर डेंसिटी दिया हुआ रहे तो फिर हम ये पता कर सकते हैं कि उसका मास कितना है। तो ये तो कंफर्म हो गया कि हम इस लिक्विड का मास पता कर सकते हैं। और कहा गया द mass percentage या फिर कहें the percentage by mass of the solute, इस सल्यूट का percentage by mass इस solution में 10 है, मतलब 10% है। तो यहाँ पर एक सॉल्ट जो है, एक सॉल्ट को यहाँ पर घोला गया, इसका मास कितना है ये नहीं पता, तो इसे हम M2 लिख लेते हैं। सॉल्ट का मास ये घुल गया पूरी तरह से, और जो mass percentage इसका निकल के आ रहा वो 10% है। तो फिर हम इसी चीज़ को फॉर्मूले के तौर पे हम ऐसे लिख सकते हैं। पहले तो मैं यहाँ जो लिक्विड है, लिक्विड का मास हम कंसिडर कर लेते हैं। यहाँ पर लिक्विड का जो मास है ये M1 है, इसे पता करना होगा, अभी तक हमें पता नहीं है। सो, जैसे ही कहा गया the percentage by mass of the solute in the solution is 10, वैसे ही हम तुरंत इसके लिए एक इक्वेशन बना सकते हैं। हमें पता है, हमें पता है कि जो सॉल्ट होगा या सल्यूट होगा उसका mass percentage के लिए सॉल्ट का जो मास है हमने कंसिडर किया ये M2 है, ये M2 है डिवाइडेड बाय जो solution का मास होगा M1 plus M2, M one plus M two, ये तो पार्ट हो गया सॉल्ट का, इतना पार्ट है, इसके साथ 100 मल्टीप्लाई कर देने से परसेंटेज निकल आता है। तो इतना परसेंट सॉल्ट है बाय मास, जो कि क्वेश्चन के हिसाब से कहा गया that is equal to ten percent. तो ये दोनों साइड से हम परसेंटेज साइन को हटा सकते हैं, तो यहाँ से इसे हटा देते हैं। हमें क्या पता करना होगा, हमें इस क्वेश्चन में ये पता करना होगा कि मास ऑफ सल्यूट एम टू ये कितना है। तो इसके लिए आप गौर से देखें, एम टू पता करने के लिए हमें एम वन का वैल्यू चाहिए होगा, जबकि एम वन का वैल्यू नहीं दिया हुआ है, बल्कि एम वन के जगह पे ये जो लिक्विड है, लिक्विड का मास नहीं कहा गया बल्कि उसका वॉल्यूम दिया गया है। तो यहाँ से हम इस वॉल्यूम से और यहाँ इस डेंसिटी से हम इसका मास पता कर सकते हैं। देखिए, हमें पता है कि डेंसिटी, किसी का भी डेंसिटी ये होता है उसका मास डिवाइडेड बाय उसका वॉल्यूम। अब यहाँ से अगर हमें मास पता करना होगा तो हम कह सकते हैं mass is equal to density into volume. तो उस हिसाब से अगर हम इस लिक्विड का मास पता करना चाहें which is M one, so M one हो जाएगा इसका जो वॉल्यूम है 375 मिलीलीटर और इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे इसका जो डेंसिटी है 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर, तो फिर हमें इसका मास मिल जाएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देखें, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं मिलीलीटर मिलीलीटर को कैंसिल कर दूँ, मिलीलीटर और पर मिलीलीटर, डिनोमिनेटर में ये मिलीलीटर है, ये कैंसिल हो गया, और यूनिट के तौर पे देखिए यहाँ पर ग्राम बचा हुआ है। तो फिर यहाँ पर 375 इंटू वन पॉइंट टू करने से हमें मिलता है 450। सो 450 ग्राम यहाँ पर ये लिक्विड है। तो फिर अब ये वाला इक्वेशन जो है, इस वाले इक्वेशन में वैल्यू पुट करने से हमें जो एम टू का वैल्यू है वो एम टू का वैल्यू मिल जाएगा। सो यहाँ पर हम कहेंगे M two divided by M one plus M two, M one है four fifty grams, four fifty grams plus M two into hundred is equal to ten. तो फिर, तो फिर यहाँ से आगे बढ़ते हुए, यहाँ से आगे बढ़ते हुए, यहाँ से देखिए hundred M two, hundred M two is equal to four fifty gram into ten, so four five zero zero इतना gram plus ten M two, ten M two. तो फिर यहाँ से आगे देखिए hundred M two left side में है और इक्वेशन के दोनों साइड से अगर टेन एम टू सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं इसे अगर ट्रांसपोज करके इस साइड में ले आते हैं तो फिर ये बन जाएगा minus ten M two that is equal to four five zero zero gram. So यहाँ से hundred minus ten is equal to ninety, ninety M two is equal to four five zero zero gram. तो फिर यहाँ से हम कह सकते हैं M two is equal to four five zero zero gram divided by ninety, so that is equal to zero zero cancel हो गया, पाँच गुना नौ पैंतालीस, सो फिफ्टी, फिफ्टी ग्राम। तो यहाँ पर ये जो, ये जो सल्यूट है, ये सल्यूट पचास ग्राम का है। सो, यहाँ हमने कुछ प्रॉब्लम सॉल्व किया mass percentage से रिलेटेड, लेकिन हमेशा जो है जो solution बनता है वहाँ पर जो कंपोनेंट्स होते हैं उसका, उसका मास के हिसाब से ही परसेंटेज नहीं निकलता, बल्कि और भी अलग-अलग तरीके से concentration निकाला जाता है। उनमें से एक है वॉल्यूम परसेंटेज। तो अगले वीडियो में अब हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे। और जाते-जाते मैं आपको बता दूं कि स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के लिए Solutions चैप्टर के सारे वीडियोस का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।